सुभाष चंद्र बोस ने एक नारा दिया था कि तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा। ये नारा आज भी प्रचलित है। अब आप कहेंगे कि अचानक हम इस नारे की बात क्यों कर रहे हैं? दरअसल एक संत ने इस नारे को बदलकर एक नया नारा दिया, जिससे आजकल सारे देश की मीडिया और जनता रूबरू हो रही है। नारा है कि तुम मेरा साथ दो, मैं तुम्हें हिंदू राष्ट्र दूंगा। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं Vaishali Sharma और आज हम बात करेंगे एक ऐसे संत के बारे में जो आजकल सुर्खियों में बना हुआ है। एक ऐसा संत जिसके कुछ लोग पक्ष में हैं तो कुछ विपक्ष में। एक ऐसा संत जिसे चमत्कारी भी कहा जा रहा है और पाखंडी भी। जी हाँ, धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री उर्फ बागेश्वर बाबा। इस खास रिपोर्ट में हम उन तथ्यों को उजागर करेंगे जिनके बारे में ना कोई बात कर रहा है और ना ही कोई जनता।
बागेश्वर धाम सरकार धीरेन्द्र शास्त्री का जन्म 4 जुलाई 1996 को मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले के गड़ागंज गांव में हुआ था। इसी स्थान पर प्राचीन मंदिर जो कि हनुमान जी को समर्पित है, बागेश्वर धाम में स्थित है। गड़ा गांव धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी का पैतृक गांव है। इनके दादाजी पंडित भगवान दास गर्ग ने चित्रकूट के निर्मोही अखाड़े से दीक्षा प्राप्त की थी। इसके बाद ही धीरेन्द्र शास्त्री के दादा ने बागेश्वर धाम, जो कि वर्तमान समय में काफी प्रचलित है, इसका जीर्णोद्धार करवाया था। दादाजी पंडित भगवान दास गर्ग इसी धाम में दरबार लगाया करते थे। धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के पिता रामकृपाल गर्ग कोई कार्य नहीं करते थे, वो नशे के आदी थे। परिवार में इनकी माताजी सरोज गर्ग एक गृहिणी है। धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के एक छोटे भाई शालिग्राम गर्ग हैं, जो कि खुद भी बागेश्वर धाम को समर्पित हैं। धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा गड़ा गांव के ही किसी सरकारी स्कूल से पूरी की थी। मात्र 12 वर्ष की आयु में ही बागेश्वर धाम धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने प्रवचन देना शुरू किया था। कहा जाता है कि बागेश्वर धाम सरकार धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री पर बालाजी हनुमान जी की असीम कृपा है, जिस कारण उन्हें कई सिद्धियां प्राप्त हुई हैं। मूल रूप से मध्य प्रदेश के रहने वाले धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री को हनुमान जी का अवतार माना जाता है। धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री देश भर में अपने चमत्कार के लिए जाने जाते हैं। माना जाता है कि जो भी व्यक्ति अपनी अर्जी बागेश्वर धाम में लगाता है, बाबा उनकी सभी समस्याओं को एक कागज़ में लिखकर उसका उपाय बताते हैं। कई लोग इसे उनका चमत्कार मानते हैं तो कई लोग इसे मात्र अंधविश्वास। खैर जो भी है, पर इस बात को नहीं नकारा जा सकता कि उन पर कई लोगों की अपार श्रद्धा है। साल 2003 से धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री इस दिव्य दरबार की देखरेख कर रहे हैं। मात्र 9 वर्ष की आयु में इन्होंने हनुमान जी की पूजा शुरू कर दी थी। तब से ही इन पर बालाजी का आशीर्वाद बना हुआ है। करीबन 300 साल पहले मानव कल्याण और जनसेवा के लिए सन्यासी बाबा ने बागेश्वर धाम को शुरू किया था। धीरेन्द्र शास्त्री जी ने भी इस परंपरा को आगे बढ़ाया और अपने गुरु समान दादाजी भगवान दास गर्ग के बाद इन्होंने ही बागेश्वर धाम का कार्यभार संभाला। बागेश्वर धाम से प्रसिद्धि पा चुके धीरेन्द्र शास्त्री की शरण में जो भी व्यक्ति आता है उसकी समस्या का समाधान बालाजी के परम भक्त बागेश्वर धाम सरकार कर देते हैं।
इस धाम में हर मंगलवार और शनिवार को लाखों की संख्या में श्रद्धालुओं की भीड़ दिखाई पड़ती है। इतना ही नहीं, पिछले साल इन्हें Sant Shiromani world book of London और वर्ल्ड बुक ऑफ यूरोप जैसे बड़े अवार्डों से सम्मानित किया जा चुका है।
ये तो बात हो गई जीवन परिचय की। अब बात करते हैं कि हाल फिलहाल में बागेश्वर धाम सरकार धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री विवादों में आखिर क्यों घिरे और इन सब विवादों का जवाब क्या बाबा बागेश्वर धाम दे पाए या नहीं।
पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री उस समय सुर्खियों में आए जब नागपुर के अखिल भारतीय अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के श्याम मानव नाम के एक व्यक्ति ने उन्हें दिव्य दरबार में चुनौती दी और उनकी आध्यात्मिक शक्तियों पर सवाल उठाए। मानव ने शास्त्री पर अंधविश्वास को बढ़ावा देने का भी आरोप लगाया। जब मीडिया में विवाद शुरू हुआ तो शास्त्री ने मानव को अपने दिव्य दरबार में आमंत्रित किया और वो जो भी जानना चाहते हैं उनसे पूछने के लिए कहा। इतना ही नहीं, आरोपों और कटाक्षों का एक दौर सा चला, जिसमें सीएम भूपेश बघेल से लेकर आम जनता तक हर किसी ने धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री पर सवालों, कटाक्षों और आरोपों की बौछार की। ज्योतिष पीठ के शंकराचार्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद ने उन्हें चैलेंज दिया कि बागेश्वर सरकार जोशीमठ में धसकती हुई जमीन को रोक कर दिखाए तो उनके चमत्कार को मान्यता दूंगा। स्वामी रामदेव, सदगुरु जग्गी वासुदेव, रामभद्राचार्य, साध्वी प्राची, प्रज्ञा ठाकुर और राजनेता गिरिराज सिंह जैसे कई प्रमुख हिंदू धार्मिक नेता उनके समर्थन में आए। उन्हें अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद और प्रमुख हिंदू नेताओं का भी समर्थन मिला। उन्हें छत्तीसगढ़ में लगभग 300 ईसाइयों को हिंदू बनाने के लिए जाना जाता है। 20 जनवरी 2023 को लगभग 5 लाख लोग उनके दिव्य दरबार में आए। 22 जनवरी 2023 को कई हिंदू संगठनों ने बागेश्वर धाम सरकार के प्रमुख पुजारी शास्त्री के समर्थन में नई दिल्ली में जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन किया। 25 जनवरी 2023 को नागपुर पुलिस ने धीरेन्द्र शास्त्री को नागपुर में उनके सार्वजनिक कार्यक्रमों में अंधविश्वासी गतिविधियों को बढ़ावा देने के आरोप में क्लीन चिट दे दी। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने कहा कि शिकायत की जांच और अखिल भारतीय अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के संस्थापक शिकायतकर्ता श्याम मानव द्वारा प्रस्तुत सबूत की जांच के दौरान ऐसा कुछ भी नहीं पाया गया जो महाराष्ट्र अंधविश्वास कानून के तहत कार्रवाई को आकर्षित कर सके।
मगर इन सभी का धीरेन्द्र शास्त्री ने मुंह तोड़ जवाब दिया। आइए जानते हैं शास्त्री जी की सोच और उद्देश्य आखिर है क्या।
बागेश्वर धाम सरकार धीरेन्द्र शास्त्री आरोप लगाने वाले को खुली चुनौती भी दे रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि जिन लोगों को भी समस्या है वह रायपुर उनके दिव्य दरबार में आ सकते हैं। इतना ही नहीं, इस पूरे विवाद को लेकर खुद धीरेन्द्र शास्त्री ने बताया कि आखिर उनके ऊपर विवाद चल क्यों रहा है। शास्त्री ने कहा कि जब से उन्होंने दमोह के 160 परिवार की घर वापसी कराई है और आदिवासी इलाके में दरबार लगाना शुरू किया है, उनके खिलाफ हमले लगातार बढ़ गए हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि ईसाई मिशनरियां धर्मांतरण के लिए करोड़ों रुपए खर्च करती हैं।
अब वे उनके पीछे पड़ गई। उन्होंने दावा किया कि ऐसी चुनौतियों से वे नहीं डरते, अभी तो ये शुरुआत है। वे जानते हैं कि ऐसी कई चुनौतियों का उन्हें मुकाबला करना होगा। शास्त्री ने इंटरव्यू में अपनी चमत्कारी शक्तियों का भी खुलासा किया। बागेश्वर सरकार ने कहा कि ध्यान विधि आदिकाल से चली आ रही एक परंपरा है। उनके दादाजी से उन्हें आभासी शक्ति मिली है। कोई उनके दरबार में आता है तो उन्हें पहले ही आभास हो जाता है कि उसकी यह समस्या हो सकती है। वे राम का नाम लेकर उसे पर्ची पर लिख लेते हैं और यह सनातन शक्ति की ताकत है कि वह सही निकलता है। जानकारी के मुताबिक कथावाचक धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री फरवरी महीने की शुरुआती में प्रयागराज आएंगे। महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ के बाद धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री अब यूपी में भी दरबार लगाएंगे। संगम नगरी प्रयागराज में 2 फरवरी से बागेश्वर धाम का दरबार सजेगा। बताया जा रहा है कि प्रयागराज शहर से करीब 50 किलोमीटर दूर मेजा तहसील क्षेत्र में धीरेन्द्र शास्त्री का कार्यक्रम होगा।